तो आज केस भी हम सीखने वाले हैं प्रोडूसर रिक्स एंड कंजूमर रिक्स इसके बार इम्हाद थेरिकल नहीं बलके प्रैटिकल सम्ट सिखाने वालो तो इस लोड़ी को लास्टा जहूँ दुखिएगा और यह तो टॉपिक है एक्जाम में सेवन मक्का कंपल्सरी सिखते हैं तो संब में लेना है और कोशन नमर 29 तो पहले में से रीट कर लेता हूं फोर सिंगल सेंप्लिंग प्लान एक हजार पक्चाश और एक फाइंड प्रोडूसर रिक्स एंड कंजूमर रिक्स वें एक्वल इस इकोल तो 0.04 एंड ल्टीपीडी इस इकोल तो 0.08 और पहले देखिएगा कि सबसे पहले यहां पर जो दिया गया है जो वेल्यू दीगी यह सेंप्लिंग प्लान किए वो वेल्यू को हम लोग क्या कहते हैं तो देखना है आपर जो यहां पर जो दिया गया है 1,050 और 1 तो मैं बात करेंगे जो 1,000 ही हमारा होता है capital N, capital N is equal to 1,000 व 1 लिखा तो अपर हमें 0 और 1 लेना होगा या तक है अगर 2 लिखा हो तो 0,1 and 2 लेना होगा ओके आपक करते हैं आपर जो दो प्रॉपलिटी दी गई थी एक दी गई थी AQL की और एक दी गई थी LTPD की राइट तो देखिए AQL की जो वेल्यू दी गई वो है 0.04 और LTPD की जो वेल्यू दी गई वो है 0.08 तो चलिए अब सॉल करते हैं प्रोडूशर रिक्स और तो चलिए तो सबसे पहले बात करता हमें प्रोडूशर रिक्स की तो इसे फाइंड आट करने के लिए चीज आद रखिएगा आपनो हमेसा कि हमें जो प्रॉपलिटी कॉंसी इस्तिमाल कर जो याद यह जो रहे आधा हमें साभ कैपिटल एंड देखिएगा जो कैपिटल एंड की फेलीू दोसों से अधीक हो दोसों से जादा हो बढ़ी हो तो उसमें हमें वैल्यू हमें सा पॉइजन डिस्ट्रुबिशन इस्तामल करना रहेगा अगर कैपिटल एंड के खिवए ठीक है तो हमें hypergeometric इस्तेमाल करना होगा तो यहां पर देखिए capital N के value जी दीए कि 1000 मतलब दिस्ट्रीशन मतलब पोईजन डिस्ट्रीशन का इस्तेमाल करके हम find out करेंगे तो पोईजन डिस्ट्रीशन के नहीं रखेंगे तो सबसे बहुते हैं को value find out करनी होती है इस small np dash की अब इस small n पो यापको पता है कितना होना है 50 और यह जो p dash है वह हमें कौनसा लेना है प्रोडूशन के लिए aql का लेना है aql is equal to 0.04 तो मैं aql की value इस्तमाल करने रहेंगे तो 0.04 तो np आ हो जाएगा यहां पर हमें 2 करेंगे तो 2 आ जाएगा अब formula अप्लाए करते है poison का तो poison का formula है e minus np np की यहां पर हो जाएगा d upon में d factorial तो चले अब solve करते हैं यात रखेगा 0 और 1 के solve करना है d क्या 0 और 1 था तो 0 के लिए solve करना है और 1 के लिए solve करना है तो साथ में solve करेंगे तो पहले np बराबर 2 np बराबर 2 और इसकी first हो जाएगी value d 0 upon 0 factorial plus e np बराबर 2 2 की अब इस बार कितने value हो जाएगी d की 1 upon में 1 factorial अब e की minus 2 की value हमको sums में दी हुई है अब check out कीजिए यहाँ पर 0.13534 तो value में अधार होही से ले लेना है 0.13534 और 2 की 0 तो उसका answer 1 होगा upon 0 factorial उसका भी answer 1 होगा plus again e की minus 2 वही value में रखना 0.13534 2 की 110 कितना होगा 2 होगा upon 1 factorial का answer 1 और final हम यहाँ पर into करके final answer निकालेंगे तो हो जाएगा यहाँ पर इसका into करेंगे 0.13534 यहाँ प्लस यहाँ पर तो हमें दोनों को add करेंगे तो फाइनल आंसर हो जाएगा 0.40602 यह हमारे इसकी probability होगा यहाँ आखिएगा producerrix के लिए हमें क्या करना है कि producerrix के लिए हमें एक काम और करना है extra कि जो probability find out होगी है उसे हम क्या करना 1 में से minus करना रहेगा 1-PA और producer इसको हम कहें देंगे symbol में alpha 1-PA, PA मिन जो हमने probability find out की है वो value 0.40602 0.40602 और 1 में से minus करेंगे तो final answer हो जाएगा producerrix का 0.59398 यह हमारा हो जाएगा producerrix तो ऐसे find out के जाएगा producers अब बात करता हूं में consumerrix की right तो consumerrix के लिए same process ही करना है बस हमें probability change कर देना है मालब जो small NPDs again हम find out करेंगे small N तो वह हमारा 50 ही होगा right लेकिन जो PDs की बात करूँ उसके लिए हमें क्या लेना होगा LTPD की value इस्तमाल करना होगा तो LTPD की value जो दी गई है 0.08 वह हमें use करना है तो NP में P की value 0.08 तो final आगया NP is equal to 4 अगें हमें वही formula इस्तमाल करना poison के लिए भी वही small NP minus NP की D upon में D factorial अब यहां NP 4 हो जाएगा या रखिएगा और हम D एक बास 0 value लेना है D की और second time जो है हमें D की value 1 लेना है तो चलिए अब E की minus 4 की value यह भी हमें बुक में ही sums में दी होगी यह से देखें यहां पर दीएगी है 0.01832 तो वो write down कर देगा हम 0.01832 into 4 की 0 1 0 factorial 1 अगें यह की 4 0.01832 into 4 की 1 time 4 upon में 1 factorial का 1 अब इसका solution करेंगे तो वही value होगी 0.01832 प्लस यहां पर 4 काम into कर देगे तो हमें जो value मिल जाएगे 0.07328 दुमें को add कर देगे तो 0.0916 मिल जाएगा यह होगे PA अब यहां तक यह consumer risk के लिए आपको addition कुछ काम नहीं करना है consumer risk जिसे हम बीटा बोलेंगे और directly जो PA की value मिली हमें वही उसका direct answer हो जाएगा 0.0916 यह हो गया बीटा बीटा मिन्स consumer risk